प्शाथि उन्होंने कई मुद्दो पर अपनी बात रखी उन्होंने कहा कि हर्याणा कोविड की तीसरी लहर के लिए तयार है और इसके लिए पूरे की चडूनी भले ही न्याय यात्रा निकाले जात्तंत्र में सभी को अधिकार है लेकिन जनता को परिशानी नहीं होनी चाहिए कि पिछले लगबग कि डेड़ महीनने से ने आने वाले रोग्यों की संख्या बीच से कम है कि स्थीति नेंतरन में है लेकिन हम नजर रखे हुए है हमने सभी अपने सीमोज को अभी वीडियो कांफरेंसिंग करके हमने कहा है कि चोकस रहें इंतिजाम हमारे पास पूरे है नहीं हरयना शुरूई हमाला से होता है इस साइड से तो इसमें तो हमें कोई इतराज नहीं है उनका अंदोलन है वो यात्रा निकाले दरना दे बूखरताल दे करे हमें कोई इतराज नहीं है मैंने हमेशा कहा है कि हमारा प्रजत अंतरिक देश है हर विक्ति को अंदोलन करने का अधिकार है लेकिन आपको किसी की कार के शीशित तोड़ने का अधिकार नहीं है आपको किसी को बंदग बनाने का अधिकार नहीं है आपको किसी के कपड़े पाड़ने का अधिकार नहीं है और जब जब कोई भी इस परकार सिख करेगा गानून अपनी कारवाई करेगा देखे हुड़ा साथ ने पहले भी गोशना की थी कि हम लोगों के बीच में जाएंगे लेकिन लोगों के बीच में कांगरस की क्या स्थिती है वो एल्नाबाद के लोगों ने बता दी कांगरस की जमाने जब तक राके लोग कांगरस का नाम भी नहीं लेना चाहते है ये जिस दिन से किसानों का मुद्दा शुरू हुआ है उनको बढ़काने के लिए और उनके सिर पर राजनिती अपनी चमकाने के लिए इन्हेंने कभी कोई कसर नहीं छोड़ी लेकिन एलनाबाद के लोगों ने इनको आइना दिखा दिया कि वो इनकी बातों में आने वाले नहीं हैं और एलनाबाद से हमें आल टाइम हाई वोट्स मिले अपनी कमियां दूसरे पर थोपने का आदत है अगर यमना में पानी छट के समय पर गंदा हो जाए तो हर्याना ने गंदा भी जा भाई हमारा सोनीबत में बी-ोडी नाप लो अपना हुखला में नाप लो और दिल्ली से गुजरने के बाद जब यमना फिर्दाबाज आती है वहां का नाप लो आपको पता लग जाएगा दिवाली आती है तो कहते है पता के माच चलो माच चलो अच्छी बात है पल्यूशन को रुकना चाहिए लेकिन बाकी 364 दिन के जुरिवाल जी क्या कर रहे है यमना गंदी ना हो दिल्ली में कितने स्टीपी प्लांट लगाए कितने फंक्शनल होए कितनी बियोडी काम करी इनों ने बताएं